वेलकम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। आज मैं बताऊंगा आपको कीकर के गोंद से बना एक ऐसा नुस्खा जो कि फ़ायदा पहुंचाएगा आपको पुराने से पुरानी शीघ्र पतन की समस्या में। शीघ्र पतन क्या होता है? शीघ्र पतन होता है वीर्य का जल्दी निकल जाना, इसको कहते हैं प्री मैच्योर एजुकेशन। अब वीर्य का जल्दी निकल जाने से क्या मतलब है? देखिए, जब आप संभोग कर रहे हो या संभोग करने से पहले यदि आपका वीर्य एक मिनट से पहले ही निकल जाता है, जिसकी वजह से ना तो आप संभोग की क्रिया में संतुष्ट हो पाते हैं और ना ही अपनी पत्नी को संतुष्ट कर पाते हैं, इसको कहते हैं शीघ्र पतन की समस्या, वीर्य का जल्दी निकल जाना या फिर प्री मैच्योर एजुकेशन। ये समस्या अगर आपकी पुरानी से पुरानी समस्या है तो इसमें ये कीकर का गोंद बहुत फ़ायदेमंद होगा। आपको बनाने होंगे इस कीकर के गोंद के लड्डू। मैं बताऊंगा आपको कि कैसे नुस्खा तैयार करना है। पहले जान लीजिए कि कीकर का गोंद क्या होता है। देखिए, कीकर जिसको बबूल भी कहा जाता है, ये क्या है, रेगिस्तानी इलाकों में यानी कि सूखे इलाकों में पाए जाने वाला एक पेड़ होता है जिसमें प्राकृतिक तौर पे एक द्रव निकलता रहता है जो कि इकट्ठा करके इस तरह की फॉर्म में आता है। आप देख रहे हैं ये हल्के भूरे रंग का होता है, थोड़ा सा वाइटिश सा भी होता है, या ये कह सकते हैं कि गोल्डन कलर में होता है। आप देख सकते हैं इस तरह का कलर होता है। ये होता है कीकर का गोंद। इसका वैज्ञानिक नाम है acacia arabica और इसके ट्री को कहते हैं एकेसिया ट्री। तो ये है वो आपके सामने जिसके हम बात करें, जिसके हम आज नुस्खा बनाएंगे और आपको बताएंगे कितना उपयोगी है ये शीघ्र पतन में। देखिए, कीकर मैंने बताया आपको कि प्राकृतिक तौर से निकलने वाला, इसको इकट्ठा किया जाता है पेड़ से, फिर इस फॉर्म में ला करके ये आपको बाज़ार में मिल जाता है। क्या आप छोटे लिंग से परेशान हैं? आपके लिंग का साइज़ कम है, लंबाई कम है, मोटाई कम है, लिंग में टेढ़ापन है, तो उसके लिए विकल्प है आपके सामने ये चार्जिंग वाला पंप, जिससे आपको एक्सरसाइज करनी है, ऑयल से मालिश करनी है, जिससे फ़ायदा ये होता है कि लिंग की लंबाई बढ़ेगी, मोटाई बढ़ेगी, लिंग का टेढ़ापन दूर होगा। ये चार्जिंग वाला पंप आप हमारे से मंगाइए, दिए गए नंबर पर कॉल करिए। अब आपको इसके लड्डू बनाने हैं। अब लड्डू कैसे बनाएंगे? लड्डू यानी कि ये नुस्खा है जिसको आप इस्तेमाल करेंगे और आपकी जो परेशानी है, जिसे कहते हैं शीघ्र पतन, पुराने से पुरानी परेशानी को दूर करेगा ये कीकर के गोंद के लड्डू। सबसे पहले आपको लेना है कीकर का गोंद, या आप बाज़ार में जाएंगे तो आप बबूल का गोंद भी कह सकते हैं। 200 ग्राम आप कीकर का गोंद लाएंगे, उतनी ही बराबर मात्रा में आप लाएंगे सूजी, यानी कि 200 ग्राम कीकर का गोंद, 200 ग्राम आप सूजी लाएंगे। इसमें यदि आप एक चीज़ और मिला लें जिसको कहते हैं अश्वगंधा। अश्वगंधा जो कि आपको बहुत फ़ायदा पहुंचाती है, किसी भी दवा में मिलाया जाए अश्वगंधा उसके गुण को और बढ़ा देती है। यदि आप उसको भी मिला लें इसके अंदर अश्वगंधा को तो बहुत फ़ायदा होगा। मात्रा 50 ग्राम, यानी कि जितना आपने कीकर का गोंद लिया है उसका एक चौथाई आपको लेना है अश्वगंधा। अश्वगंधा क्योंकि वो दूसरी फॉर्म में आता है, लकड़ी सी होती है, उसकी बारी बारी से आपने देखा होगा, उसका पाउडर बना लें आप, महीन पाउडर बना लें।
और सूजी लें 200 ग्राम और 200 ग्राम ये लें। ये तीनों चीज़ें आप लें, साथ में आप लें देसी घी। सबसे पहले आपको ये करना होगा कि एक बर्तन लेना होगा। बर्तन के अंदर सबसे पहले आप लेंगे देसी घी डालेंगे उसके अंदर। लगभग 50 ग्राम आप घी लें और उसमें 200 ग्राम जो आपने सूजी ली वो डालें। सूजी को भून लें। जब सूजी भुन जाए, उसका रंग हल्का भूरा हो जाए, तो उसके बाद आप उसके अंदर डालना है पानी। लगभग आधी गिलास आप उसके अंदर पानी डालें। पानी डालने के बाद इसमें डालें आप ये 200 ग्राम कीकर का गोंद। इसको डाल करके आप चलाते रहें चम्मच से, ये मेल्ट हो जाएगा, सूजी में मिक्स हो जाएगा अच्छे तरीके से। उसके बाद आपको डालना है 50 ग्राम जो आपने अश्वगंधा लिया था उसका पाउडर। ध्यान रखिए पाउडर ऐसे ही नहीं डाल देनी है, उसका पहले पाउडर बना के रखें और फिर पाउडर को इसके अंदर आप मिला दें। तो थोड़ी देर आप चलाएंगे तो ये हलवा नुमा बन जाएगा। फिर उस हलवे के आप लड्डू बना लें, इसको सूखने के लिए रख दें ताकि उसकी जो अंदर से गर्माहट ठंडा भी हो जाएगा और थोड़ी देर में ये लड्डू की फॉर्म में आ जाएंगे। जब आप उसके लड्डू बना लेंगे, लड्डू को ठंडे होने दें। ठंडे होने के बाद अब ये नुस्खा आपका तैयार है इस्तेमाल करने के लिए। इस्तेमाल कैसे करेंगे आप? इस्तेमाल आप ऐसे करेंगे कि रात को सोने से पहले एक लड्डू आपको दूध के साथ लेना है। रोज़ आपको यही काम करना है कि रात को सोने से पहले खाना खाने के बाद दूध के साथ एक लड्डू आपको लेना है। तो आप पाएंगे कि कुछ ही समय में जो आपकी शीघ्र पतन की समस्या थी, जिससे लेकर के आप बहुत परेशान थे, वैवाहिक जीवन आपका परेशानियों से भरा हुआ था, उसमें आपको बहुत फ़ायदा होगा। आप भी संतुष्ट होंगे और आप अपनी पत्नी को भी संतुष्ट कर पाएंगे। शीघ्र पतन की समस्या को अपने जीवन से आप निकाल देंगे। इस्तेमाल करेंगे कीकर के गोंद के लड्डू का। तो दोस्तों ये वो तरीका है, ये वो जड़ी बूटी है जिसका इस्तेमाल बहुत तरह की जो दवाएं हैं उनमें किया जाता है। कई तरह के माजून आते हैं, जैसे माजून अरद खुरमा है, उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। एक और माजून आता है लबूब कबीर, उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। यानी कि कई तरह की दवाएं हैं जिसके अंदर कीकर के गोंद का इस्तेमाल किया जाता है। और अब जब लड्डू बना रहे हैं कीकर के गोंद के, तो आप सोच लीजिए आपको कितना फ़ायदा मिलेगा इससे। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो जिसके अंदर मैंने बात करी आपसे कीकर के गोंद को लेकर के। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ में भी आई होगी। तो आज की वीडियो में इतना ही, एक नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।